नया भारत नया कानून देड़ सो साल के बाद तीन अंग्रेजी कानून खतम हो गए हैं और तीन नए भारती कानून लागू हो गए इसके एक नहीं अनेक फायदे हैं सबसे पहला फायदा कि गुलामी की सोच खतम हो गी पहले उसका नाम था इंडियन पिनल कोट उसमें इंडिया शब्द था अब उसका नाम हो गया है भारती न्याय संगीता तो आप भारत आ गया इंडिया की जगा भारत आ गया पहले वाले कानुन का नाम था Indian Evidence Act नय वाले का नाम है भारती साक्ष संधिता तो वो भी इंडिया गया भारत आ गया आम आदमी के लिए इसमें बहुत फायदे हैं पहली बात तो यह कि जहां आपके साथ आप राद हुआ है वहीं जाके कि अफायार कराना ज़रूई नहीं जैसे माली जे आप बंगाल में थे वहां आपके साथ कुछ मार्पिट हो गई अब वहां से आप भागे वहां के पास डर के मारे इतनी हिम्मत नहीं पड़ी का आप वहां अफायार करा सको तो आप दिल्ली आ जाओ और दिल्ली में जाके F.I.R. करा दो कि बंगाल के इस थाने में इस अस्थान पे आपके साथ ये हुआ है आपकी F.I.R. रेजिस्टर हो जाएगा दूसरा फायदा ये F.I.R. लिखने की एक टाइम लाइन फिक्स हो गई है तीसरा फायदा पुलिस के जाँच कम्प्लीट करने की भी टाइम लाइन फिक्स हो गई है चौथा फायदा जब चार सिट कोट में फाइल हो जाएगी तो साथ दिन के अंदर मैस्टेट के लिए जज के लिए चार्ज फ्रेम करना अनिवारी होगा है कि क्रिम्हिनल ना कैसे चलता है सबसे पहले सिकायद की जाती है सिकायद करने के बाद पुलिस उसकी घंखती एक साथी यह जान्च करती है फिर वो F.I.R. में F.I.R. लिख देती है, F.I.R. के बाद जांच होती है, फिर वो चार सीट बनती है, वो चार सीट फाइल की जाती है, उसके बाद मैस्टेट उसमे सुनवाई करते हैं, एक दू सुनवाई करने के बाद चार्ज फ्रेम करते हैं, अब सभी चार के चारों प् important है जब पूरी बहांस पूरी हो गई तो कई बार ऐसा भी देखा जाता है बहांस पूरी हो जाती है जब साब जो है उस मुकदमे को छे महीने बाद उसका फैसला सुनाते है उसकी भी टाइम फिक्स हो गई है कि सुनवाई के साथ दिन के अंदर आपको मुकदमे का पैंतालिस सुनवाई कंप्लीट करने के पैंतालिस दिन के अंदर आपको फैसला सुनाना है सुनाना है तो आप मुझे ऐसे लग रहा है कि इस पूरे के पूरे अगर आप इसका इस्टक्चर देखें तीनों कानूनों का तो हम धीरे धीरे जस्टिस विदिन इयर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं मैं यह नहीं कह रहा हूं कि यह तीन कानून लागी होते ही एक साल के अंदर मुकद्मों का फैसला सुरू हो जाएगा लेकिन मैं यह कह रहा हूं इन तीनों कानूनों के बाद एक साल के अंदर जो फैसला होना चाहिए उसकी तरह माप आगे बढ़ चुके का इसमें स्नाइचिंग को बहुत सीरे सफञेंस बना दिया है अब देखते रहे हैं चेन सनेचिंग होती देती आइ दिन जापक्टा मारी चलती रहती इसको गंभीर अपराज बना दिया है आतनकवाद को इसमें सामिल कर लिया है पहले उसमें नहीं था पहले IPC में राजद्रों था देश द्रों नहीं था यानि सासन की बुराई करना सासन के खिलाप कुछ करना अपराद था लेकिन देश के खिलाप कुछ करना अपराद नहीं था अब उल्टा हो गया सासन खिलाप आप कुछ भी करिए कोई फ सीटा जा सकता है आप भारत के अंदर से भारत के खिलाप कुछ करिए या भारत के बाहर बैठ के पन्नू जैसे या खालिस्तानियों तरीके कुछ करिए तो भी आपके खिलाफ ये मुकदमा यहीं दर्ज हो जाएगा और आइपी यह भारती नया संगीता है उसमें इसको सामिल कर लिया गया जो भारती संगीता है उसमें इलेट्रॉनिक एविडेंस को भी एविडें सब कुछ होता नहीं था तो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस को इंडियन एविडेंस एक्ट में एविडेंस नहीं माना जाता था लेकिन अब नहीं वाली जो भारती साच संगीता है इसमें सारे एलेक्ट्रॉनिक एविडेंस को भी एविडेंस माना जाएगा आपने वाट्स सारे के सारे electronic जो communication है माध्यम वो सब के सब evidence माने जाएंगे इससे भी सजा दिलवाने में काफी मदद मिलेगे पहले क्या होता है बहुत सारे गंभीर अपराधों में सबूत के भाव में बड़ी हो जाते थे क्योंकि electronic वो भाई technology उज़ करते थे उसको evidence माना नहीं जाता था तो बहुत सारे अब नक्सली आतंकवादी अलगावादी कर्तरपंथी जिहादी यह सब के सब सबूत के भावं बरी हो जाते थे फूली सबूत नहीं दे पाती थे अब क्या होगा electronic evidence का evidence माना जाएगा इसलिए मेरा यह मानना है कि जो अब सजा का rate डबल हो जाएगा पहले कुछ राज्यों में सजा 10% होती थी यानि अगर सो यह होता था था कि यह 10 दस लोगों को सजा होती थी 90 लोग दाइज़त बरी हो जाते कुछ राज्यों में ऐसा भ परसंट हो जाएगी यहां 20% सजा होती थी वो 40% हो जाएगी सजा का rate डबल हो जाएगा लेकिन इसमें और भी कुछ करने की जरूरत है जो तीन नए कानून आया है इसमें जूट बोलने को गंभीर अपराद घोसित नहीं किया गया है जूटी सिकायत को गंभीर अपराद घ घोसित ही किया गया है जूते हलफ नामा को गंभीर अपराद घोसित ही किया गया यानी माली को बलातकार का जूटा मुकडमाद रजकराता है स्टे एस्टी एक्टbon करूछ करता है उसको कोई सजार नहीं हो तो जो मिस्यूज है वो चलता रहेगा फायदे अनेक हैं लेकिन जो कानून का मिस्यूज हो रहा था दहेज का जूठा मुकदमा, छेड़चार का जूठा मुकदमा, बलादकार का जूठा मुकदमा SCST Act का जूठा मुकदमा उसके लिए इस कानून में कोई प्रावधार नहीं है इसलिए मैं सरकार से निवेदन करता हूँ जूठी सिकायत, जूठा मुकदमा, जूठी जाच जूठी गवाही, जूठी चार सीट इसको भी गंभीर अपराद घोसित करें दूसरा जूठ पकरने के लिए नार्को पॉलिग्राफ ग्रेम मैपिंगं को मेनडेटरी करें, अनिवारे करें उसको भी एविडेंस माना जाए नार्को पॉलिग्राफ ग्रेम मैपिंग को जितने Hogwarts अगरा तो अब माल लिया गया, लेकिन अभी न जूठ को जूठ पकड़ने के लिए नार्को पॉलिग्राफ बिंड मैपिंग अनिवार किया गया है और बाई देव अगर मान लिजे पुलिस कैसे भी करके आडर कर भी लेती है उसको एविडेंस नहीं माना जाएगा उसको एविडेंस मानना जरूरी जैसे ही जूठी सिकायत गंबीर लेते हैं फर्जी गवाही देते हैं उता कुछ नहीं तो जब यह गंभीर अपराद हो जाएगा फर्जी डाकूमेंट बनवाना धंभी जितने घुस पैठी आते हैं भारत में वह तो करते है जूठा अधार बनवाते हैं फर्जी फर्जी आधार फर्जी रासन कार्ड सब कुछ बनवा लेते हैं लेकिन उस फर्जी वारे के खिलाब को इसमें कोई धारा नहीं है तो मैं सरकार्स यह भी निवेदन करता हूं फर्जी दाकूमेंट क्रियेट करने के लिए आप 10 से 20 सल्क सजाता का प्रावधान करिए गंभीर अपराद घोसित करिए जूट बोलने करिए और सबसे इंपोर्टेंट जूट पकड़ने के लिए नार्को पॉलिग्राफ कानून मनाईए और जो अभी भी बहुत सारे अपराधों के लिए अलग-अलग कानून चल रहे हैं उसको अम्मर्ज करने की जरूरत है एक देश एक नियाय संगीता वन नेशन वन जस्ट जुडिशन कोड भारती नियाय संगीता जो बनी है इसमें आतंकवाद को सामिल कर लिया रेप वाला जो पॉक्स वाला केस था उसको भी सामिल कर लिया है साइबर क्राइम को भी सामिल कर लिया है लेकिन अभी विकम सकम पचास और कानून अलग से चलने घुस खोरी कलक उन सबको मर्ज करके एक वन नेशन वन पिनल कोड वन नेशन वन पुलिस कोड वन नेशन वन जूडिशल कोड यह अगर बना दिया जाए तो जस्तिस विदिनियत सुरू हो जाएगा मेरा यह मनना है जैसे यह तीन नए कानून बने हैं ऐसे बहुत जल्दी 1861 का पुलिस एक्ट है उसको भी खतम कर दिया जाए और 1861 के पुलिस एक की जगए एक नया कानून लाया जाए भारती पुलिस संगीता अच्छा लब जहाद इसमें आ गया है यह बड़ी अच्छी बा सरकार से कहूंगा इसी भारती नयाय संगीता में चेप्टर डालिए अफेंस रिलेटिन टू इन्फिल्टेशन और घुस पैठियों और उनके मददगारों की 100% प्रपर्टी जप करने नागरिता खतम करने अधिवन कारावास देने के लिए प्रावधान करें दूसरा इसम अफेंस रिलेटिन टू रिलिजन है उसी में दो नई धारा जोड़ दीजे और साम डाम दंड भे द्वारा धर्मांतन कराने को गंभीर अपराद होसत करिए धर्मांतन कराने वाले मिसंदियों और जहादियों की 100% संपत्ति जप्त करने उनके मददगारों की क्योंकि जो धर्मांतन होता है उनके मददगारों की प्रॉपर्टी जब करने उनकी नागरिक्ता खतम करने और आजियों कारावास देने का पाउधान करिए सरकार से मैं यह भी निवेदन कर रहा हूं इस कानून में जो लैंड जहाद चल रहा है जो सड़क किनारे रेल्वे किनारे हो रहा हमाचल में हो रहा है उसके लिए श्याव की जञारों में हुपतियार नहीं है तो मेरा यह मानना है कि जो हथियार तसकरी होती है उसको भी सी भारती ना संगीता में सामील करने ने नाची अमारी यंग nearestने बर्बाद हो रही है यह सारे स्कूल कॉलेज में नसे में ब और फैला दिया है तो एक offense related to drugs नशा तसकरी का भी चप्टर इसमें सामिल कर लिया जाए मेरा कहने का मतलब जी अब अलग अलग कानूनों को सब को इसमें सामिल करके एक one nation one penal court बना दिया जाए one nation one judicial court बना दिया जाए one nation one अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें कर दो हमारे जाए one